हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। मैं अपने चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ रियल लाइफ विद बबीता में। आई आपको मेरा ब्लॉग पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा। जो मेरे चैनल पर न्यू है वो सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि कोई मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और गैस मैं आज कौन सी रेसिपी बनाने वाली हूँ और आई आपको बहुत पसंद आएगी और खाने में हेल्दी और आपके लिए शायद मेरा ये ब्लॉग हेल्पफुल रहे और पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक भर भर के। और चलिए देख लेते हैं कि आज मैंने कौन सी रेसिपी बनाई और बताना मुझे कमेंट में कि कैसी लगी मेरी रेसिपी। तो चलिए गाइस चलते हैं किचन में। तो चलिए गाइस देख लेते हैं कि मुझे इस रेसिपी के लिए क्या क्या चाहिए। और ये मैंने प्याज ले लिए एक, और इसमें मतलब लहसुन है छः सात कली, और ये मटर और एक टमाटर और आधी मतलब एक छोटा सा फूल था गोभी का तो मैंने वो आधा लिया है और चार आलू ले लिए क्योंकि हम, मैं अपने हिसाब से बना रही हूँ क्योंकि हम लोग दो ही लोग हैं तो आप लोग ज़्यादा या कम कर सकते हो। तो चलिए गैस इसको बनाना स्टार्ट करते हो। ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है और उम्मीद करती हूँ आप सबको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। तो मुझे कमेंट में बताना कैसी रेसिपी लगी आपको। तो चलिए गाइस देख लेते हैं कि और कैसे बनाना है इसको, और आप लोग इस तरीके से बनाओगे तो आप लोग भी इसके फ़ैन हो जाओगे। और तो बने रहिएगा वीडियो में और वीडियो मेरी फुल वॉच करना तभी आपको पता चलेगा। तो चलिए गाइस, और मैं पहले पैन चढ़ा दिया है मैंने, तो थोड़ी सब्ज़ी बनाऊंगी तो मैं इसी में बना ले रही हूँ, मैंने कढ़ाई नहीं ली है आज। तो चलिए इसको पहले थोड़ा सा गर्म होने देते हैं, फिर उसके बाद बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, और ये गर्म हो चुका है। तो चलिए इसमें मैं ऑयल डालना शुरू करती हूँ और आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी। तो ये देखिए गैस ऑयल मेरा गर्म हो चुका है और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इसमें ये क्या डाल रही हूँ। तो गैस ये मैं मिर्ची फ्राई कर रही हूँ ऑयल में, और जब इनको हम खाने के साथ खाएंगे तो ये बहुत बहुत अच्छी लगती हैं। और इनको ना स्टोर करके भी रख सकते हो, बट मैंने चार ही भुनी है क्योंकि मैं ज़्यादा नहीं खाती हम लोग, क्योंकि ये अच्छी मतलब ज़्यादा फिर अच्छी तो लगती हैं खाने में, पर वैसे ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, तो इस वजह से। तो चलिए, और इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया जीरा।
इसके बाद जो प्याज कट करके रखी थी वो ऐड कर दूँगी और जो लहसुन था वो। और आज मैंने हरी मिर्ची नहीं डाली क्योंकि ना फिर वो मैंने हरी वाली ले ली थी इस वजह से, नहीं तो फिर ज़्यादा तीखी हो जाएगी और ज़्यादा तीखा हम लोग खाते भी नहीं हैं इस वजह से। और इसके बाद इसमें मैं जो टमाटर कट करके रखा था वो ऐड कर दूँगी और आपको पता ही है टमाटर डालने के बाद मैं नमक ज़रूर डालती हूँ। तो इसके बाद इसमें नमक डाल देना है क्योंकि अच्छे से वो गल भी जाता है टमाटर और वो भी छींटे भी कम आते हैं। तो ये देखिएगा कुछ इस तरीके से मेरे टमाटर होगा इसके बाद जो मैंने मटर ली थी वो हल्की सी फ्राई कर लूँगी। और आप लोग इस रेसिपी को बनाओगे ना, आप मेरा यकीन नहीं करोगे, ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है, बहुत लाजवाब। और आज मैं मसाले थोड़े से बाद में ऐड करूँगी। तो ये देखिए जो मैंने पत्ता गोभी और आलू कट करके रखे थे और वो मैं ऐड कर दूँगी और हल्का सा इनको फ्राई कर लेना है कुछ इस तरीके से। और इसके बाद इसमें मसाले ऐड करने हैं। ये देखिए धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर जो हम डेली यूज़ में डालते हैं वही। और इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। और इसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, ज़्यादा नहीं करूँगी, बिल्कुल थोड़ा सा। उससे क्या है कि ये आलू हैं और ये पत्ता गोभी अच्छे से बॉयल हो जाएगी और मटर भी है, तो इसलिए मैंने बहुत हल्का सा पानी ऐड करा है। तो इसके बाद इसको बनने देते हैं। और ये देखिएगा इसमें कुछ देर बाद देख रही हूँ कि सब्ज़ी मेरी आधे से ज़्यादा बन चुकी है। और इसके बाद मैं इसमें धनिया पत्ती ऐड कर देती हूँ। तो चलिए मैं आपको दूसरे बर्तन में निकाल के दिखाती हूँ। और लगभग सब्ज़ी मेरी बन चुकी है। ये देखिए कितनी यम्मी दिख रही है ना। तो चलिए, तो ये देखिए गैस सब्ज़ी मेरी बन के रेडी है। आप लोग देख सकते हो कितनी यम्मी दिख रही है। और आप लोग खाइए, अपने परिवार वालों को खिलाइए और ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी मैं आप सबके लिए लाती रहूँगी। तो बताना गैस आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में। और एकदम यम्मी और कितनी बढ़िया दिख रही है ना। और ये मतलब खाने में भी इतनी अच्छी थी, बहुत अच्छी थी। तो चलिए और हम लोग खा खाना खाएंगे अब। और तो हम लोग थाली लगा लेते हैं अपनी। तो ये देखिए गाइस खाना मैंने लगा लिया है। और ये जो मैंने मिर्ची वो करके रखी थी तो मैं इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड कर दूँगी, जैसे काला नमक और थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, एक वो आता है मसाला, तो वो भी ऐड कर दिया मैंने।
तो ये देखिए, और सादा खाना कितना अच्छा लगता है ना, और खाइए और खिलाइए और बताइए मुझे कमेंट में कि कैसा लगा। और ऐसे अच्छे अच्छे ब्लॉग मैं आप सबके लिए लाती रहूँगी। और ये रोटी, और रात में हम लोग चावल नहीं खाते, वैसे भी हम लोग चावल कम खाते हैं। तो बताना गाइस कैसी लगी मेरी रेसिपी। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। ब्लॉग पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। तो बाय बाय गाइस।